हालो ट्रेंट्स, वेलकम तो इंट्रेस्टिंग केमिस्टी, इंट्रेस्टिंग केमिस्टी में आपका स्वागत है और इंट्रेस्टिंग केमिस्टी में मैं आज आपको वही मेरा पुरहा टोपिक रिडॉक्स रिएक्शन पढ़ा रहा हूँ रिनोग्स लिक्षिन लगभग कम्प्रीट हो चुके हैं इसमें मैंने आपको ओक्सिकन अप्चेन को विस्तित रूप से बताया है आपको ओक्सिकन अंक ग्याद करना बताया है ओक्सिकन अप्चेन की इलेक्टों धाना बताई है आक्सिकन अंकों का गर्णा बताई है और रिनोक्स अभी के लिए अर्थात आक्सिकन अप्चेन अभी के लिए अर्थार्थ आएनिक अभी के लिए किस प्रकार से संतुलित करते हैं इसकी दोनों विधियां पहली ऑक्सिकन अंक विधी और दूसरी आयन इलेक्ट्रों विधी मैं बता चुका हूँ मेरा कहने का ताथ प्रिये ये है कि ये पूरा धाय रिनोक्सिकन का खत्म हो चुगा है लेकिन एक कुछ बिंदू बचे हैं वो और में पूरा करना चाहता हूँ आज कर जो बिंदू है आज कर जो मुख्य टोपिक है वो है फॉर्मल चार्च और इसको ओप्चारी कावेस कहा जाता है यदि आपकी प्रिक्षा में ये पूछ लिया जाए कि ओप्चारी कावेस इसे कहते हैं तो आप क्या जवाब देगे इसलिए आज मैं ओप्चारी कावेस की फॉर्मल चार्च की व्याख्या करने जा रहा हूँ ये पहले बेकंप्टी के तुलना करता हो आपके बंदों फीन पर कारके हैं आइनिक बंद, सहसीयोजी बंद और तीसरा जे होता है उप सहसीयोजी बंद आइनिक बंद में आप जानते हैं कि इलेक्टून का पूर्ट एस्थानांतर हो जाता है इसलिए पॉजिव और नेगेटी दो आहिन बन जाते हैं सहे सीनुजी बंदों में इलेक्टोनों का साजा होता है और इलेक्टोनों का साजा यदि दोनों जिन परमानों के मद्द इलेक्टोनों का साजा होता है उनकी यदि विद्धित रंता बराबत है तो वह अनू या वह योगिक सुद्स ऐसे यूजी कहलाता है और यह जी वित्यतरंता में अंतर होता है तो उसमें आइनी कलेक्शन आ जाते हैं जैसे यहां हाइडोजन के बारे बताता हूँ हाइडोजन का एक औरो तो हाइडोजन का एक ये हाइडोजन एक और ये हाइडोजन एक हरणा है होता है ये यहे मुलेक्शन ओम कपकी सिथे बारे exports सिफ्ट हो जाता है यहां सरक जाता है जिसके काविश से यहां आंसी काविश आजाता है डेल्टा पॉसिटी हाइडोजन पर और डेल्टा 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 वो क्लोरीन की तरफ ज्यादा आ जाता है, जिसके कारण से क्लोरीन पर प्रमानों पर इलेक्ट्रोन डेंसरी बढ़ जाती है, और इलेक्ट्रोन डेंसरी जो बढ़ जाती है, तो वो आवेस आ जाता है, यह भी ओप्चारी कावेस नहीं है, ओप्चारी कावेस आपको उपसें सेंचिन जी ढंड होते हैं ? जासेंचिन जी बंड कम होते हैं जब जिसे महाँ A के पास इलेक्रोन आफ और ये B के पास अलिक्रोन नहीं तो A ने पहले अपना एक एलेक्रोन B को दिया ऐसा समझाते हैं समझाने करी sujet है वहां पर कोई ऐसा नहीं है जिसा मैं बोंगा हूं कि एलेक्ट्रों देता है प्रिसान जा करता है ऐसा कुछ नहीं केवल आपको समझाने के लिए मैं ये कहानी की रूप में आपको बता रहा हूं तो इदिया और फिरुसी के साथ में ही साजा कर लिया है अरथार यहाँ बी जो है वह इलेक्ट्रों Usually उन है उसमें एक्ष्य कामी है या उसमें इलेक्ट्ल क्राइं करने की पावर है इसलिए छ dues लिए के पास लेक्ट्टॉमिंगु अधीत है इसलिए एडिक्त को रिढ़ा हो उसी क्राइब अथाल मौल रूप से यह ब Honor लेप्रों तो एक है है मुदूब से दोनों इलेक्रों क्या चीज़ है एके हैं लेकिन ये जो एक लेक्रों है इस पर हलका साथ जब स्मीनुजी हो गया तो बी का परभाव भी आ जाएगा और एका ये तो पूर उसमिदार है यहां इस टारेट से यहां ये ए और बी के बीच में ये जो बंद बनाया जाता है यदि आपने सीधा बंद बना दिया तो फिर क्या कहते हैं इसको कि ये तो सहसे जीवन हो गया अब इसमें ये पता नहीं लगता कि किसने किसको इलेक्टर दिया है इसलिए इस बन को हम इस प्रकार से एक इंशान से दिखाते हैं इस बन को उस सहसे जीवन कहा जाता है नहीं तो फिर हम क्या करते हैं इसको इस परकाट से दिखा देते हैं यहां positive यह शोरी positive यह वन negative यह positive यहां बिंद एक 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 आविश आविए है एक यूडि़ आविश आविश अगया है positive यहां रएक बस one मत लगाओ यहां पर यहां पर कहता है लिए लगए टोडिन्हें लिए सर्थ होता है जब टोन क्या है हरका साथ सारता है तो सिफ्ट होता है यहाँ पर क्या चीज है कि इलेक्टों पार्च्छी आंसे कुरूप से ट्रांसफपर होईまで पूर्ट्या सब्राइ दर्स पर अन्सी पर ट्रांसपर होएक Eastern इसलिए पड़ेग्त मैं और के पर पोजिटीव और ये निगेटिव थे इस आज को यह जो अचाया है इसी को min आपचालिक आवेस कहते हैं इसी को ही फॉर्मल चार्ज कहते हैं जिसका संकेत मैंने एक सी बना दिया रहा है अर्थार ये आप ऐसा अल्गोग कर सकते हैं तो फॉर्मल चार्ज के अंदे करता है उपसेंसी जिए बंग जब बनते हैं तो जिसके पास एलेक्टॉम कम होती आवेस नेगेटिव और इसके पर पॉॉज़िटिव और यहाँ यहाँ ऐसा जिखा एमेगे तो इस प्रकार से यदि ऐसा दिखाएंगे तो एसा इससे आवेस को कि हम क्या कहते हैं आपचारिक आवेस कह दिया जाता है कि जब क्या होता है उस हैं से जी जब बंद बंते हैं उस समय जब एक परमानों इलेक्टों रिच होता है और दूसरे परमानों इलेक्टों नियून होता है उस समय जब दोनों परमानों कटे आते हैं जिसके पास के साथ समाजा कर लेता है ऐसा जिसके काभिछ से लेने वाले लेो्मनों के ओपर नेगेटीव चार्ज और देने वाले पर मेघेटीव चार्जढ़िव चालए इस आवज़ को लिय और क्यरिक अवेस या Water जाट यह FC कहते हैं इसका उधारण और मुझा देता हूं कि आपके अंदर जब क्या है कि एक्जाम्पिल इसका और देता हुआ इहां मेर अमोनिया का उधार लेजिए छोड़ें अमोनिया का अधान लेजिये यह एंड है और यह हैं से यह एmmonija नाइट्रोजनके पशक्रोंको होता है यह हमाइट्रों है इन नाइट्रोजन है यह altså यह hr hy ऐसलिए यह उसको देगा बॉरोंबो और उसी के साथ साजा कर लेगा तो फिर आप इसको एंड और ये बी एफ त्री ऐसे लिखेंगे जब आप तीर का इंशन लाइए तो ऐसे लिख देंगे और नहीं तो फिर आप ये क्या करेंगे इन-स-3, 5-3, 5-3 के ऊपर हलका नगेटी चार्ज और एंड नाइटोरोंजन के उपर हलका पॉसिटिव चार्जज्ड़ोंगे जुड़ेुव हैं आईनी की ओविश में तो एनने पॉजिटिव और सी अलेगेटिव अलग अलग हो जाते हैं कोई आपसरो नहीं है, लाकशन है, लेकिन यहां यह बंगित हैं, और इसको पर हल्के हल्के जो चाह जाते हैं, उस चाहल इसको क्या कह दिया करता है, अपचारिक आवेस कहते हैं, आ और झारिक आवेस कैसे गया करेंगे जैसे मान कोई हांपर लिया है, आपने यह कुछन दो ले पहले लेता हूं, S.C.L.O. 4, S.C.L.O. 4 में S.C.L. पर और क्यारिक आवेस गया करना है, CL का अपचारिक आवेस ग्यार करना है तो आप कैसे करें इसकी सरचना बनानी पड़ेगी इसकी क्या बनानी पड़ेगी सरचना बनानी पड़ेगी S-C-L-O-4 H-C-L-O-4 S-C-L-O-4 की ज़प सरचना बनाएंगे आप तो ये बनाएंगे H-O-C-L C-L-R-C-L ये है S-C-L-O-4 की सरचना S-C-L-O-4 की जब सरचना बनानी तो फिर ओक्यारिक यानि F-C पॉर्मल चार्ट का शोर ग्रूप मैंने F-C बना दिया है F-C बराबर परमाओं के सिंजिता कोस में इलेक्टोन की संख्या किसका निकलना है आपको C-L का F-C निकलना है वराबर C-L का इसलिए C-L परमाओं के सिंजिता कोस में इलेक्टोन की संख्या कितनी होगी है साथ परमाओं के निकलना है परमाओं के संख्या पहले बोस्ते दूए दूसरे में आठ और दीसरे में इलेक्टोन की आपको साथ एव बंदी थी लक्रों की संख्या कोई भी एव अभर लिक्टों नहीं है इन सबस्कोंडिने औकसिज M के उपर बंदी कि एंपर यहां पर बंदी इलेक्टों है यहां पर बंदित एलेक्ट्रोन है इहां ने क्लोरीन के जो एलेक्ट्रोन थे छे एलेक्ट्रोन थे दो इहां थे दो इहां थे और एक ने साज़ा कर लिया तो सब ने यहां साथ इसलिए इहां प्लस तीन करें प्लस जीरो करेंगे और इसी प्लस तीन प्लस 3 क्लोरीन पर उप्चारिक आवेश SCL4 में 3 हैं फिर मैं आपको यहां समझाते क्याद करना हूँ कि OM और FC ऑक्सिडेशन नंबर और उप्चारिक आवेश दोनों भिनबिन हैं यही यहां पर SCL4 में CL का ऑक्सिडेशन नंबर ग्याद करेंगे तो मैंने आपको तरीका बताया प्लस 1 क्लोरीन का X प्लस 4 ऑक्सिडेशन माइनस 2 is equal to 0 so X is equal to minus 8 प्लस 1 तो यह प्लस 7 यहां क्लोरीन का ऑक्सिडेशन साथ है जबकि ऑक्चारिक आवेश कितना है प्लस 3 है प्लस 3 है अब यहां पर क्या है कि यही मैं आप से ज़ओं कि इस ओक्सिडेशन का ऑक्चारिक अवेश कितना है तो यहां से मालो ओव एलफा का आप निकालना चाहते हैं यह एलफा ऑक्षिजन है तो ओव एलफा का ऑक्षिजन कितना होगा? O, Alpha का, F, C, sorry, F, C, कितना हो, Oxygen के बहीं कोस्वें कितना है, Oxygen का नंबर कितना है, आज, पहले कोस्वें, दो, दूसरे में 6, इसलिए हैं आपर 6 लगाएंगे, 6 माइनस, इसलिए ही लगाएंगे, ये एक, सुत्र है, बंदों किसम क्या, एक बंद बनेंगे, यहां कितना बंद एक, और, इलेक्टोनूं किसम क्या कितनी है, 6, प्लस 6, प्लस 6, इसलिए 6 लेक साथ 6, माइनस बन कि, इस प्रकार से, प्रदे क्लोरीन के ओपर, माइनस 1 है, माइनस 1, माइनस 1 निका दोए, तो, अज़ये, पूर्णानु क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा, इसलिए आप इ अक्सिदिशन नंबर ऑक्सिकान अंग दोनों भिन भी है और चाली कावेश में यह आपको करना है अब जिससे S3PO4 में H3PO4 S3PO4 है यह मैं देना हूँ में आपर कि S3PO4 में फास्पोरस का अक्सिकान आएंगे ज्याद करना है और फिर एफसी भी ज्याद करना है तो पहले मैं T का FC क्याद करना हूँ T का FC सुत्र नीचे बनाने को फास्पोरस फास्पोरस का नंबर कितना होता है पंदरा नंबर होता है 2 8 और बागी कृते यहनнес माइनस माइनस अब इसकी यहां अपने को बंदों की संक्राइब S3PO4 में P के चालों दरब कितने बंद हैं इसका पता नहीं है इसलिए P की S3PO4 की सरचना अपने को यार किरनी है यह PO4 यहां OH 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 और यह डबल पॉन से PO4 और यह S3PO4 की सरचना हो S3PO4 तो अप्चारिक आविस क्यात करने के लिए रुश सरचना कर जाना बहुत जरूवी है इसलिए यहां पर 5 माइनस बंदों की संख्या 3 और 2 पांच बंदों की संख्या 5 है FC में PO4 के उपर बंदों की संख्या कितनी हैं अपर 5 है और उसके बाद में आए बंदी की रेक्रों की संख्या जीरू इसलिए पांच माइनस पांच और उप्चारिक आविस कितना जाएगा अब यह बनाओ की इसके उपर उप्चारिक आविस जीरू क्यों है क्योंकि यहां पर कोई उपसेसिंजी बंद नहीं अरे जहां पर भी आपको उपसेसिंजी बंद दीखें वहां पर भी रिखाई दें वहीं आप मॉज़र नी और मेगेजिव कर दो दोस्कों तो वह उप्चारिक आविस साथ है सीरी इसी बात पताता हूं इसलिए यहां पर अब यह जी आपको इसका SvP4B का Oxidation अंग दियात करना है तो यह बनाओ बता चुका हूं यहां से यह प्लस 3 X चार दुनी 8 प्लस 4 इंटू माइनस 2 रखने का तरीका यह है विसकर तो 0 अब यहां से क्या करेंगे X माइनस 8 प्लस 3 माइनस 5 प्लस 5 यह जो फास फोलस है वो X प्लस 5 है तो यह आप क्या कर सकते हैं यह दूसर प्लस 5 है तोक्षिकर रॉंक ज्यात कर लिया आपने और वो बता लिया अब मैं आपको एह लोर बता लेता हूं कि ऑप्चारीक आवेस की साहता से हम आयन या अनों इधारित करते हैं ऑप्चारीक आवेस की साहता से हम आयन या अनों इधारित करते हैं यदि किसी योगिक में समस्त पर्मानों का उपचारिक आवेस जूर करके एजबिक जूर को ले और सुनने होता है तो वह योगिक वह अनु जो है वह अनु होता है शुन होता है सुनने योगिक होता आरू हो जाएगा और यह जाएगा मान उसकी पर किसी प्रकार का आवेस है तो फ्रिम क्या होता है आयन पर आप जेसरे मैं ह Ichan Deri की शनरा के अधार पिशिदर कर बताता हूं HNO3 HNO3 की रचना क्या होती है O N double bond O और ये O HNO3 Nitros ये HNO3 की सरचना होती है अब इसमें क्या है कि यहां से समस्प 1, 2, 3, 4 और 5 यानि सधीक ये परमानों का और चारिक आवेश ज्याद करना पड़ेगा यहां पर हम N का F C बराबर Nitros ये भाई ये पोस नहीं सितने लेक्टरों होते हैं Nitros न का नमबर कितना होता है कितना नमबर है Nitros न का 7, 5, 5 आ जाएंगे 5 बंदों किसंचा कितनी है 1, 2, 2, 4 तो यहां माइनस और यहां से क्या करेंगे बंदों किसंचा 4 1, 2, 2, 4 प्लस इलेक्टरों किसंचा इसके उपर कोई इलेक्टरों नहीं है तो यहां 0 इसलिए Nitros न के उपर प्लस बंदों चाहर से रहे Nitros न के उपर प्लस बंदों है और उसके बाद में अब हम क्या करेंगे इस हाइडोजन का निकाल लेते हैं हाइडोजन का FC हाइडोजन के बाद में बंद किसंचा एग प्लस जीरो इस इकर्टों जीडों अब मैं इस ऑक्षिजन को एलफा मानता हूँ ओ एलफा का FC इस ऑक्षिजन का इस ऑक्षिजन पे आप देखिए ऑक्षिजन के बाद में 6 प्लस बंदों होते हैं एक नहीं हाँ साजा गिया इसलिए एलफा का जो अपसारी कावेस होगा ऑक्षिन के बाद में माइनस बंदों किसंचा दो दो इलेक्टों किसंचा एबनी इलेक्टों किसंचा चार इस ही करेटो चार दुछे जीडो अब मैं इसको को मानता हो बीटा इस सक्षिन कुमा ओ का लीडा Arc तो ओं बीडा का एस सी क्याब करो वाये कोज में एक्ट्रूम कितने होते हैसं बेपसिन के 6 और यहां डों साज़ा कर लिया दो न यहां पतिया ओबीटा 6 माइनस बंदों की संख्या कितनी है दो और इलेक्रोन की संख्या जिनों ने बंद बनाने में भाद नहीं दिया है बंदी इलेक्रोन की संख्या कितनी हो जाएगी चार तो यह ही जी हो अब इसके उपर आता है इस ओक्षिन के उपर इसका खुद के जो चाहिए जो कित्यों है क्योंकि यह तो नाइट्रोजन ने जो इलेक्ट्रोन दिया उससे इसको साज़ा किया है अत्य है ओ इसको मैं गामा मान लेता हूँ ओ गामा पर एफ सीगर टू सीक्स माइनस बंदों की संख्या एक और इलेक्ट्रों की संख्या कितनी है चैप प्लस सिक्स करेंगे बिद्धी कर टू किस इसमाइनस सेवन माइनस तो मैंने आपको रुधान बगाता तो पहले यह तो आपको प्रिश्या में तो नहीं करना है इस कि यहां positive बोलेगा और यहां negative बोलेगा तो यहां negative बोलेगा अब आपको यह बताना है कि यह आयन है यह अनु है इसके समस्थ अधिर्टीन औक्षिजन हाइड्रोजन और का योग कितना है आप इसको योग को बने प्लस वन माइनस जीरो जीरो इसका मतलब इसके समस्थ परवाणों के ओपचारिक आविस्थिसका सुन्ने है अतहर यह अनु है अतहर यह क्या चीज़े अनु है एजनु तरी क्या है एक अनु है मोलिक्यूल है उदासीन है अनु है लेकिन SIF6 की बात करता हूँ मैं SIF6 SIF6 यह 6 फ्लोरीन लगे हैं 6 फ्लोरीन लगे हैं 6 फ्लोरीन लगे SIF6 तो SI का SI का FC इकल टो सिलिकॉन सिलिकॉन का नंबर होता है 14 286 बिशाए 284 तो सिलिकॉन के बाहिये कोस में कितने लेक्रों हो जाते हैं 4 बाहिये कोस में 4 FC आप वही तरीका बाहिये कोस में 4 एक्रों उसके बाग में वंदों की संध्या यह ज़े माइनस माइनस बंदों की संथय अब सिलिक्रों नहीं है एस नलाक्रों की संध्या ZEE और बरावर यहां चुह माइनस तुन ओर इसकाट सीक्स इसक लिए माइनस महतु州 और तो फ्लोरीन के प्रतेग फ्लोरीन के पास में 6-6 एक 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 एक्टॉम का सांजा कर लिया तो वो तो SM6 होगे इसलिए प्रतेग फ्लोरीन का एा एफ का एफ c forward charge forward charge ओक हरी जिओ्प इसpero Uhr agreeing के बागिके फ्लोरीन का नमर 9 पहले को उसमें 2 जुटरे को उसमें कितने 7 जीुट को उसमें कितने नोगे'll साथ minus बंदों की संख्याँ बंदों की संख्याँ 1 plus यदि हम इसके Indi को जोड़ेंगे तो माइनस दो के आगे से इतना बचेगा, माइनस दो, इसलिए SIF6 को हमेशा SIF6 डबल लगेटिक के नाम से दिखा जाता है, इसलिए SIF6 एक आयन है, आणू नहीं है, यदि आप से ही कहा जाए, सिद कीजिए कि SIF6 एक आयन है, तो उसको सिद करो, मैं एक को धार और ले लेता हूं, नों तर अम्मोनियम को धार लेता हूं, अम्मोनियम का, अम्मोनियम में क्या होता है, अम्मोनियम में, प्रभूनियम ही हां मनू लिया अपने N-S-3 N-2 है, यह S-Positive आ गया, H-S यह यह लेक्ट्रों देगा, तो इसलिए N-S-3 में यह जो आ यह यह पॉजिटिव और यह यह नेगेट्व हो जाता है, यह नेगेटिव पॉजिटिव और नेगेटिव, इसलिए यह यह नेगेटिव और नेगेटिव, इसलिए यह नेगेटिव और नेगेटिव, इसलिए यह नेगेटिव और नेगेटिव, इसलिए यह नेगेटिव की आस्ट कित्र है ह दो हिए वहिस पर कोई आवेस नहीं है, इसलिए नाहिजिट पर आफसी निका रहेंगे तो नाइटरोजन के पाँच माइनस बंदों किसम क्या एक दो तीन चार प्लस जीरो और नाइटरोजन के पास में प्लस वन इसलिए अमोनियम भी क्या चीज़ होता है एक आयन होता है तो इस प्रकाश से आपचारी कावेस की तो धार्ना है मैंने लुए है कि कोई ज़िय। कोई संचना जो है वो आयन है अत्वााँ है यदि सम्स्तर पर मानो कातर है कोड़िय कावेस जीरोटा जीलो हो कहते हैं I am sold to for today that's all ours का इतना ही आशा करता हूँ ये वबचारी का आवेस आपको सहुज में आगया होगा आप अपने इस से आवेस इसको मेरे वीडियो को इंटेस्टिंग केमस्टी को परे साथ ये परे साथ दूसरे एक साथ सेयर कीजिए बताइए और अधिक से अधिक आप इनका मेरे इस इंटेस्टिंग केमस्टी का जो है अलग अपने साथियों को बताइए कि भी ये बड़े लाप्रद वीडियो बनाने जा रहा हूँ अभी मैंने सुरूर की है वीडियो बनाने एक से बढ़िया वीडियो थ्रौ एयर मैं आपको वीडियो देता रहूँगा औ तो आप मेरे वीडियो प्रानम से आन्थ तक देखते रहें थैंक यू वरी मुच्छ